सुप्त वजरासन आपको अपने पैरों को इस तरह से सामने की और खोल लिजिए दंडासन में बैठ जेए कमर को सीधा रखिए फिर एक एक करके अपने पैर को एक बार राइट और लेफ्ट को इस तरह से वजरासन की स्थीती में पीछ लाएं अंगुठा एक दूसरे से मिला रहें दोरों हाथ आपके घुटनों पर कमर एक दन सीधी करदन सामने की और और फिर सुप्तवजदासन में आपको अपने पैरों को जब आप हील पर बैठे होते हैं हील से बीच की और पैरों को इस तरह से खोल लिजिए और कोहनी का साहरा लेते हुए अब यहां से देखना पीछे की और ले दोनों हाथों को क्युद्र के नीचे इस तरह से रखते हुए अराम के स्थिती में लेट जाएंगे ज्यान रखेंगे कि आपकी बैक है वह जादा आक ना हो मतलब जाद जादा नीचे की और पुश करना है उसे वैसे आपको रिलाक्स मोड में स्टामक अंदर की और और वजरासन पूरी तहां से स्टेबल और बापिस आते हुए आपको कोणियों का सारा लेना है बिल्कुल अराम से ध्यान रखना है कोणियों का सारा इस तरह से लेते हुए आपको उपर की और आना है और फिर वही स्थिती दुबारा से वजरासन में आके एक एक करके पैरों क को खोल दिना है शुप्त वज़ासन वज़ासन की तरह ही है यह थोड़ा एडवांस वेरिएशन है इसमें क्या होता है कि जिनको सबसे पहले आपको वज़ासन बहुत दिनों तक लगातार करना है उसके बाद यह सुप्त वज़ासन करें वादी की फेक्स बीटी का भी ध्यान रखें और अगर आप ज्यादा है ज्यादा मोटे हैं तो सुप्त वज़ासन से बचें ध्यान रखें जब आप लेटें तो आपको जो कमर है जो आपकी कमर है हल्किसी आख में आ सकती है बट आपको शोल्डर्स बिल्कुल रिलाक्स नीचे की तरफ गल्दिन भी एक बिल्ल करते हैं अगर आप बिल्कुल बेगिनर है तो चलते हैं इनके फाइदे पर सुप्त वज़ासन में आप जब बैठते हैं तो आपकी पूरा खिचाव आपके थाई से होते हुए आपके स्टमक और आपके अपर पूरा एकदम खिचाव आता है बॉड़ी में इससे आपके थ आइस भी टोन होती हैं आपका स्टमक भी अंदर होता है और आपके अपर बॉड़ी भी एकदम टोन होती है जिनको अस्थमा है अस्थमैटिक प्रॉबलम है उनके लिए भी सुप्त वज़ासन बहुत ही बेनिफिशल है सुप्त वज़ासन नकारात्मक विचारों को भी प्रॉबलम होती है और आपको साइटिक का पेन है तो वह भी काफी रिलीव होता है बट इसको एक्सपर्ट किराय में करें अगर जिनको साइटिक का पेन है बिल्कुल अराम से ज्यादा ओवर्स्ट ना करें अब जब नीचे जा रहे हैं तो अपने नीचे पीलो रख सकते ह है जादा अगर नीचे नहीं पहुंच पा रहे हैं तो पीलो रख सकते हैं तब उसके उपर आप लेट सकते हैं जिनको शोल्डर इंजरी है शोल्डर में इंजरी है या नेक में इंजरी है या एल्बो में को इंजरी है तो ये सुप्त बज़रासन ना करें सुप्त बज़र और परशन ध्यान रखें कि आपको घुट्नों में दर्द है अर्थराइटीस है या बैक में कोई इंजरी है शोल्डर में कोई इंजरी है वो ना करें और ये जिनके सुल्टर जुके वे हैं उनके लिए सप्ध्रवर्ज आसन बहुत ही अच्छा है वो उनके पॉस्टर को का करता है काफी स्टेबल बनाता है और आत्मिश्वास जगाता है ध्यान रखें जिनको हाट की प्राब्लम है हर्निया है यह कोई आपरेशन हुआ है यह माइग्रेन है तो आप यह आसन बिल्कुल ना करें हाइब बीपी में भी आसन आपको नहीं करना है अवाइड करना है तो यह अब कुछ चीजों का ध्यान रखें विधी और इनके फायदों को देखते हुए आप इस आसन को जरूर कीजिए और किसी एक्सपर्ट किराय में कीजिए थैंक्यू सो मच दुबारा मिलते हैं धन्यवाद